हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ना भूलें। तो क्या है, BMSICL में दो सौ चौंसठ नए पदों का सृजन, जल्द होगी भर्ती। इनमें एक सौ चौरानवे इंजीनियर होंगे। तो बिहार चिकित्सा सेवाएं एवं आधारभूत संरचना निगम लिमिटेड BMSICL में दो सौ चौंसठ नए पदों का सृजन किया गया है। जल्द ही इन पदों पर भर्ती होगी। इनमें एक सौ चौरानवे इंजीनियर के पद हैं। नए पदों की स्वीकृति और भर्ती प्रक्रिया के संबंध में स्वास्थ्य विभाग की ओर से विस्तृत दिशा निर्देश जारी किया गया है। BMSICL से इकतीस अनुपयोगी पद को समाप्त भी कर दिया गया है। BMSICL का गठन भारतीय कंपनी अधिनियम के तहत हुआ है। इस निगम के पास दवा, उपकरण इत्यादि की खरीद व निर्माण कार्यों की जिम्मेदारी होती है। स्वास्थ्य विभाग से संबंधित विभिन्न परियोजनाओं के क्रियान्वयन, मॉनिटरिंग एवं रखरखाव से संबंधित सभी काम है जो कि BMSICL के जरिए कराए जाने का निर्णय लिया गया है। इसलिए BMSICL के बढ़े हुए कामों को देखते हुए अतिरिक्त कार्यालय, क्षेत्रीय कार्यालयों की स्थापना की आवश्यकता को देखते हुए नए पद जो कि सृजित किए गए हैं और इसमें इंजीनियरिंग सेवाओं की प्रतिनियुक्ति पर ली जाएगी। और स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय के स्तर से इनकी नियुक्ति की जाएगी। बीएमएसआई इन इंजीनियरों की नियुक्ति नहीं करेगा। एक सौ चौरानवे इंजीनियरों में दो अधीक्षण अभियंता, उन्नीस कार्यपालक अभियंता, चौहत्तर सहायक अभियंता तथा निन्यानवे कनीय अभियंता के पद होंगे। इसके अलावा विभिन्न स्तर के सत्तर नए संविदा के आधार पर पदों का सृजन किया गया। इन सत्तर नए संविदागत पदों में से उप महाप्रबंधक स्तर पर इससे ऊपर के पदों पर नियोजन के लिए विज्ञापन निकाला जाएगा। इन दो सौ चौंसठ नए पदों को कुल उन्नीस करोड़ आठ लाख नौ हजार आठ सौ चालीस रुपये जो कि वार्षिक खर्च होंगे। जिन पदों को समाप्त किया उसे तिरानवे दशमलव साठ लाख बचेंगे। तो मतलब ये हो गया कि आपको इसमें जो कि एक सौ चौरानवे इंजीनियरों के जो कि जल्द है जो कि भर स्वास्थ्य विभाग है जो कि इसका नियुक्ति करेगा। उसके बाद आते हैं दूसरी बड़ी खबरों पर। तो क्या है, नहीं मिली ग्यारह हजार से अधिक पदों पर काउंसलिंग की अनुमति। तो ये है बिहार टीचर से संबंधित। तो राज्य में ग्यारह हजार से अधिक पदों के लिए प्रस्तावित विशेष काउंसलिंग की अनुमति अभी तक राज्य निर्वाचन आयोग से नहीं दी है। शिक्षा विभाग की तरफ से इस संदर्भ में जो कि आयोग को एक हफ्ते पहले ही प्रस्ताव दिया जा चुका है। ऐसे हालात में लाखों अभ्यर्थी में हताशा है। वहीं अड़तीस हजार से अधिक चयनित अभ्यर्थी भी नियोजन पत्र की आस में बैठे हुए हैं। यही वजह है कि ट्विटर पर हैंडल पर शिक्षक अभ्यर्थी लगातार है जो कि निराशा जाहिर कर शिक्षा विभाग के जवाबदेह अफसरों का कहना है कि छठे चरण की काउंसलिंग के बाद नहीं शुरू की जा सकती बिना आयोग की अनुमति के। उल्लेखनीय है कि बारह सौ नियोजन इकाइयों काउंसलिंग कराए जाने इस संदर्भ में विभागीय तैयारी पूरी की जा चुकी है। अनुमति को लेकर लटका है मामला क्या है, तो जानकारों का कहना है कि उन नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग कराई जानी है जहां किसी खास कारण से उसे निरस्त किया गया था।
उल्लेखनीय है कि सबसे पहले शिक्षा विभाग ने काउंसलिंग कराए जाने पंचायती राज विभाग से अनुमति मांगी थी। विभाग ने सहमति देते हुए उसमें सलाह दी कि इस संदर्भ में राज्य निर्वाचन आयोग से अनुमति लेनी होगी, तभी से जो कि मामला अधर में है। शिक्षा विभाग का मानना है कि पहले और दूसरे फ़ेज़ के काउंसलिंग के बाद खाली पदों के हिसाब से काउंसलिंग कराए जाने का निर्णय लेगा। अभी तक चयनित अड़तीस हज़ार से अधिक शिक्षक नियोजन पत्र मिलने की आस में बैठे हैं। शिक्षा विभाग का कहना है काउंसलिंग और दस्तावेज़ सत्यापन के बाद ही नियोजन पत्र बांटे जाएँगे। तो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि ये काउंसलिंग की अनुमति के लिए जो कि राज्य निर्वाचन आयोग से अनुमति मांगा जा रहा है, तो क्या B S S C inter level में भी यही काम किया जाएगा जो काउंसलिंग की दिया हुआ है कि प्रथम वीक में हो जाएगी ये लिस्ट आएगी। तो ये जो है, क्योंकि यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि अनुमति मांगी गई है और राज्य निर्वाचन आयोग अगर अनुमति देती है तो ये भी चालू होगी। और देखना पड़ेगा कि क्या बी एस एस सी में यह मामला अगर अटकती है तो सहमति लेनी पड़ेगी, अगर सहमति नहीं मिलती है तो ये दिसंबर के बाद ही आपको B S S C inter level counselling है जो कि हो सकती है। तो देखना है कि अभी आयोग तो वही डेट दिया हुआ है और आयोग तत्पर है, लेकिन पंचायत चुनाव का असर हो सकता है कि आपकी काउंसलिंग तिथि पर पड़ सकता है। उसके बाद आते हैं बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में है जो कि एडमिशन की प्रक्रिया है जो कि जल्द शुरू होगी और एडमिशन के लिए जो कि अगले सप्ताह जो कि रजिस्ट्रेशन तिथि है जो कि किया जाएगा। तो यहाँ पर है जो कि B C E C B द्वारा काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि है जो कि जारी करेगा। बी सी के विशेष कार्य पदाधिकारी अनिल कुमार सिन्हा ने अभी एन टी ए की ओर से डेटा नहीं मिला। डेटा मिलने के बाद रजिस्ट्रेशन की नई तिथि है जो कि अड़तीस सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों के करीब दस हजार सीटों पर जेईई मेंस स्कोर पर ही एडमिशन होगा। जेईई मेन फरवरी, मार्च, अप्रैल व मई चारों सत्र का स्कोर कार्ड मान्य होगा, जिसमें अधिक अंक होगा उसी के अनुसार बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सिन्हा ने कहा कि बिहार के सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों में एनटीए की ओर से आयोजित लगातार एडमिशन लगातार दो सालों से हो रहा है। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। दिव्यांगों को प्रोन्नति में आरक्षण देने का आदेश। तो क्या सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि केंद्र दिव्यांगों को प्रोन्नति में आरक्षण देने के लिए जल्द दिशा निर्देश जो कि जारी करे। कोर्ट ने इसके लिए चार माह का समय दिया। कोर्ट ने यह आदेश केंद्र की ओर से दायर एक अर्जी पर जारी किया, जिसमें सिद्धा राजू बनाम कर्नाटक राज्य के फैसले में संबंध में स्पष्टीकरण मांगा। उक्त आदेश में कहा गया कि विकलांग व्यक्तियों को पदोन्नति में आरक्षण का अधिकार है। कोर्ट ने कहा कि इस फैसले में कोई अस्पष्टता नहीं है। विकलांग व्यक्तियों का अधिकार 2016 की धारा चौंतीस के प्रावधानों के तहत आरक्षण दिया जाना है। Justice L Nageswara Rao, justice B R Gavai और जस्टिस संजीव खन्ना की पीठ ने यह आदेश दिया। पिछली सुनवाई में पीठ ने दलीलें सुनी थी। याचिका ने कहा कि केंद्र सरकार स्पष्टीकरण मांग आड़ में निर्णय के प्रभाव में पूर्ववत करने की मांग कर रही है। कानून के लागू होने के पाँच वर्ष बाद भी जो कि दिशा निर्देश है जो कि जारी नहीं किया गया। तो मतलब अब साफ है कि दिव्यांगजनों को प्रमोशन में जो कि आरक्षण मिलेगा।
इसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। जेपीएससी के मेरिट लिस्ट मामले पर सुनवाई पाँच को। तो हाई कोर्ट में छठी जेपीएससी परीक्षा की मेरिट सूची रद्द करने के एकल पीठ के आदेश के खिलाफ दायर अपील पर अब पाँच अक्टूबर को सुनवाई होगी। इस मामले में chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा कि कोर्ट इस मामले को अच्छी तरह से सुनकर उस पर अमल करना चाहेगी, इसलिए इस मामले में विस्तृत सुनवाई के लिए पाँच अक्टूबर की तारीख तय की जा रही है। कोर्ट ने कहा कि सभी पक्ष चाहें तो कोर्ट में जो कि अपना लिखित बयान है जो कि दे सकते हैं। ये मेरिट का क्या चल रहा है कि जो जोड़ा गया था मेरिट सूची जो कि रद्द करने के आदेश के आलोक में है जो कि ये किया गया है। उसके बाद आते हैं बीपीएससी की सड़सठवीं बीपीएससी का फॉर्म है जो कि कल से भराना चालू हो जाएगा और तीस तारीख से। और बहुत लोगों को जो नॉन क्रीमी लेयर का क्या क्राइटेरिया है, ईडब्ल्यूएस का क्या क्राइटेरिया है, तो इसको है जो कि आपको अगर नहीं आता तो उसके लिए मैं कोशिश करूँगा कि एक वीडियो बना दूँगा कि बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज रहते हैं कि मेरे आय जुटेगी कि मान लीजिए कोई जॉब में तो मेरी आय ईबीसी में या बीसी में जुटेगी कि नहीं, ईडब्ल्यूएस में जुटे, तो दोनों का रूल्स है जो कि आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपकी एक गलत कदम है जो कि आपको नौकरी लगने के बाद भी परेशानी हो सकती है। बहुत छोटी चीज़ कि आप बहुत सारे लोग क्या करते हैं इसको सीरियस नहीं लेते हैं, कुछ भी डाटा डाल देते हैं कि परिवार की इनकम साठ हज़ार है, पचास हज़ार है, नहीं है। लेकिन अब क्या हो गया, पहले की कुछ लोगों को चल जाता था कि कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी उतनी, लेकिन अब जो है जिस तरह से, क्योंकि बहुत सारे संसाधन है कि आप अगर गलत करते हैं तो आपके पीछे हो सकता है आदमी लग, इसलिए जो कि आप आय प्रमाण पत्र जब भी बनाएँ तो एकदम सही बनाएँ। बल्कि बहुत लोग आरक्षण का लाभ लेने के लिए इस तरह का फ़ायदा उठाते हैं या ध्यान नहीं देते, चलो क्या हो जाएगा, बहुत लोग इस तरह कर रहे हैं, इस तरह से नहीं होता। आप है जो कि एकदम जो भी ओरिजिनल अगर नियम नहीं पता है तो उसको अच्छी ढंग से पता कर लें। फादर का बहुत सारे लोग जो विवाहित महिला है वो फादर का नेम लगेगा कि पद, क्योंकि सारा क्या होता है कि शादी होने के बाद पति के नाम से जो कि आईडी है जो कि बन जाता है। तो लेकिन बीपीएससी क्या कर रहा है कि सिर्फ फादर के नाम और पते का, पते का भी जिक्र है जो कि फादर के पते का रहा है। इसलिए आप लोग जो कि सावधानी से, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है किसी अनुभवी आदमी सलाह ले तभी फॉर्म भरे। फॉर्म भरने के बाद आपको फिर परेशानी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर दस दिन का सुधार का मौका भी दिया गया बीपीएससी में, लेकिन अन्य जो फॉर्म आती है उसमें नहीं मौका दिया है। तो कहीं ना कहीं जो कि सावधानी से भरे, लापरवाही ना बरते, जिससे कि आपको भविष्य में जो कि रिजल्ट होने के बाद भी परेशानी ना हो। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।